जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं उन लोगों की शंका का समाधान करना चाहता हूँ जो कुछ एक लोग हैं जो ये प्रश्न करते हैं कि कई सारे नंबर्स क्यों हैं। तो मैं बार-बार बताता हूँ, जो रेगुलर मेरी चैनल को देखते हैं उन्हें मालूम होगा कि हर नंबर, जब भी मैं कोई वीडियो बनाता हूँ तो उसमें जब भी मैं किसी नंबर का उल्लेख करता हूँ तो मैं बता देता हूँ कि यह नंबर क्यों ज़रूरी है। और जो सारे ही नंबर जुड़ते हैं उन सारे ही नंबर को जोड़ने के बाद में जो नंबर बनता है वो क्या बनता है, वो क्यों ज़रूरी है, पहली बात। दूसरी बात कि मैं एक ही उपाय बताता हूँ, इन उपायों को करने वाले यदि चार भिन्न-भिन्न अलग लोग होते हैं तो चारों ही लोगों में उसका परिणाम अलग-अलग देखने को मिलता है। इसका कारण क्या होता है कि उस व्यक्ति की, जिस व्यक्ति ने उस उपाय को किया है, कितनी श्रद्धा के साथ किया है, कितना उसने उप-, उस उपाय को समझा है और अपने भीतर उस उपाय को उतारा है, और कितने दिनों तक उस उपाय को वो फॉलो करता है अपने विचारों के साथ में, इस पर ही उसके परिणाम का निर्भर होता है। तो जो कोई भी नंबर आपको सबसे ज़्यादा अपना सा लगे, जिसमें आपको सबसे ज़्यादा भरोसा बैठे, जिसको आप सबसे ज़्यादा समय तक कर सकें, उसमें आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। अन्यथा हो सकता है थोड़ा मध्यम या कम रिजल्ट देखने को मिले। तो कहने का तात्पर्य क्या है कि हर नंबर की अपनी विशेषता है और उन नंबर्स के योगों की भी अपनी एक विशेषता होती है कि कुछ नंबर्स, जैसे आपने यदि कुंडली में देखा होगा, किसी की कुंडली यदि देखी होगी तो वो कुंडली में भी नंबर्स होते हैं जो ग्रह के होते हैं। वो अगर कोई नंबर एक दूसरे के साथ में आ जाते हैं तो उसी में उनका भला या बुरा होने लग जाता है, और जब गोचर में उन ग्रहों की स्थिति बदल जाती है तो उसी व्यक्ति का उन्हीं ग्रहों के द्वारा शुभ परिणाम देखने को मिलने लगता है। तो ऐसा ही होता है कि जब हम किसी नंबर्स का यूज़ करते हैं तो उस समय आपके मूलांक के साथ में उस नंबर का लेन देन कैसा चल रहा है, इस तरह से उसका असर आपको भिन्न भिन्न देखने को मिलता है। ठीक है, तो ऐसा ही एक मैं आज आपको नंबर बताने वाला हूं और इस नंबर से भी आप अपने मनचाहे परिणाम को प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि यह जो नंबर है पाँच का अंक है। मैं पाँच का अंक हमेशा आपको बताता हूं कि बुधवार के दिन पाँच के अंक का प्रयोग करें, क्योंकि जो कामकाज में प्रगति के लिए जो ग्रह आप पे प्रभावित करता है वो है बुध, और बुध का जो अंक है वो पाँच का अंक है।
अब बुध का जो वार है वो बुधवार है, तो बुधवार के दिन यदि आप पाँच के अंक को हरे रंग से कहीं पर इस्तेमाल करते हैं, नॉर्मली भी यदि आप इस्तेमाल करते हैं, तो आपके कामकाज में वृद्धि होने की प्रबल आशंकाएं बढ़ जाती हैं कि आपका कामकाज बढ़ने लग जाएगा। एक दूसरा, जो पाँच का अंक है वो व्यक्ति की बुद्धि को प्रभावित करता है। तो जब आपकी बुद्धि को वो प्रभावित करेगा, वो अंक यदि आपका मजबूत होगा, वह ग्रह यदि आपका मजबूत होगा, तो आपकी बुद्धि भी उसी तरीके से मजबूत होने लग जाएगी, पावरफुल होने लग जाएगी, डिसीजंस अच्छे आने लग जाएंगे। तीसरा, जो बुध ग्रह है वो युवा ग्रह है, तो युवा ग्रह होने के नाते वो आप में युवानी भर देता है, जोश भर देता है। अब किसी भी काम में सफलता के लिए आपके अंदर पूरा उत्साह, पूरी ताकत, पूरा जोश होना अति आवश्यक है। तो इन सभी चीज़ों के चलते यदि बुधवार के दिन पाँच के अंक का व्यक्ति प्रयोग करता है, जैसा मैं बता रहा हूं, देखिए इस चीज़ को आप इसी तरह से समझिए, इसको अपना लीजिए, अपने अंदर तक, भीतर तक इस चीज़ को उतार लीजिए कि बुध का मतलब क्या है। बुध के ग्रह का जो आप अंक का उपयोग करते हैं तो इसके लक्षण क्या हैं, ये आपके शरीर में, आपके दिलो दिमाग में, आपके कामकाज में किस तरह से असर करने वाला है, इसको आप पूरी तरीके से समझ लें और अपने दिलो दिमाग में उतार लें। इसके बाद आप इसका प्रयोग करें और फिर आप देखेंगे कि आपको 110% बहुत बढ़िया रिजल्ट आपको इसका देखने को मिलेगा। ठीक है, तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे हमारे द्वारा बताए गए उपाय आप तक आसानी से और तेज़ी से पहुंचेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, बताता हूँ आज का उपाय कि आज के उपाय में आपको करना क्या है, पाँच के अंक को आपको किस तरह से आज उपयोग में लेना है। अंक वही है, पाँच का अंक है, लेकिन पाँच के अंक को जहाँ कहीं भी आप टेबल में, जहाँ ऑफिस में आप बैठते हैं तो ऑफिस की जगह जो भी आपका टेबल होगा उसको आप चुन लीजिए। यदि आपकी दुकान है तो वहाँ पर आप चुन लीजिए। कोई भी ऐसी जगह है जहाँ पर आप बैठते हैं उसको आप चुन लें। यदि ऐसा नहीं है, आप कोई बैग लेकर के काम करते हैं तो बैग में जो सबसे ऊपर जहां आपका एड्रेस, आपकी आइडेंटिटी रखने का जो बॉक्स होता है, जो एक उसमें वो दिया होता है, उसको आप चुन लें। यदि आप कोई गाड़ी, वाहन वगैरह चला रहे हैं तो जहां आप बैठते हैं उसके सामने की चीज़ को आप चुन लें। ऐसे किसी भी जगह को आप चुन लें और वहाँ पे आपको करना क्या है कि पाँच इंटू पाँच मल्टीप्लाई, गुणाकार का जो निशान दिया है इसको लगा करके आप पाँच लिखें।
और फील करें कि पाँच का अंक अब आपसे आज के दिन से आपको पाँच गुना पावर देगा। यानी जो आप काम करते हैं उसमें आपको पाँच गुना ये अंक पावर देगा। देखिए, बहुत सारी चीज़, मैं कहूँगा सारी ही चीज़ आपके दिमाग पर निश्चित निर्भर करती है, आपके मन पर निर्भर करती है। यदि आप मन से मक्कम हैं, यदि आप मन से एकदम दृढ़ हैं, तो फिर आपको कोई भी चीज़ हिला नहीं सकती है, कोई भी चीज़ आपको डगा नहीं सकती है। तो मन से संपूर्ण रूप से आप इसको निर्धारित करें कि आज से पाँच का अंक आपको पाँच गुनी ताकत देगा। आप अपने काम में पाँच गुने जोश से जुड़ जाएंगे। दूसरी बात, जब आप इनका मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो इसका जो आपको आंसर मिलता है वो सत्ताईस का मिलता है। तो आपको लिखना है five into five is equal to twenty five. अभी जो ट्वेंटी फाइव है इसका जो अंक बनता है वो सात का अंक बनता है। और मैं कई बार बता चुका हूँ कि जो सात का अंक होता है वो शुभ अंक होता है। जिस किसी भी व्यक्ति के साथ में रहता है उसको शुभ्रता प्रदान करता है, उसको लाभ प्रदान करता है। तो आपको लिखना है पाँच इंटू पाँच is equal to twenty five. इसको आप अपने टेबल पर रख रहे हैं। क्या आप इतनी ताकत से काम करेंगे कि आपका काम पाँच गुना बढ़ जाएगा, जिसका रिजल्ट आपको पच्चीस गुना देखने को मिलेगा। और आप देखेंगे कि या यदि आप इसको पूर्ण रूप से भरोसा करके इस पे काम करेंगे तो आपको अवश्य ही इससे या इससे ज़्यादा सफलता मिलेगी। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।